कि इसमें कहने के लिए कुछ नहीं है, बदला ले लिया गया है, बदला बदला है, हो गया खत्म।
और राजनीति में बार बार परिवारवाद की बात होती है।
देखिए, मैं इस चीज़ को एक्सेप्ट करता हूँ।
आज की जो राजनीति है उसमें दलितों की हिस्सेदारी को आप कैसे देखते हैं?
मैं खुद एक दलित नेता हूँ, दलित बैकग्राउंड से आता हूँ, तो मैं सत्रह लाख लोगों का जनप्रतिनिधि कर रहा हूँ, जिसमें सब समाज के लोग आते हैं, सब जाति के आते हैं, सब धर्म के आते हैं।
आरक्षण को आप कैसे देखते हैं और ये क्यों ज़रूरी है?
आरक्षण की वजह से बहुत से ऐसे लोग हैं जो समाज में उठ करके आए हैं।
जो आईएएस हैं उनकी आने वाली पीढ़ियों को क्यों आरक्षण मिलना चाहिए, या जो विधायक हैं, सांसद हैं, उनकी आने वाली पीढ़ियों को क्यों आरक्षण मिलना चाहिए? क्या आपको लगता है कि सपा का जो आरक्षण पे स्टैंड है वो बदल रहा है?
हम सब समाज को लेकर चलना चाहते हैं, इक्वालिटी की बात कर रहे हैं।
युवाओं को राजनीति में क्यों आना चाहिए?
स्वाभाविक यह है कि युवा हमसे कनेक्ट ज़्यादा करते हैं, हमसे ज़्यादा होप रखते हैं। नमस्कार, मेरा नाम Pushpendra Saroj है, Kaushambi लोकसभा Uttar Pradesh से सांसद, और आप मुझे ब्रूट पे देख रहे हैं।
4 जून 2024 को जब लोकसभा के नतीजे आए तो इनकी उम्र 25 साल 3 महीने और 3 दिन थी। 18वीं लोकसभा के सबसे युवा सांसद, Samajwadi Party के युवा नेता और Kaushambi से लोकसभा जीत कर आए Pushpendra Saroj, Brut में आपका स्वागत है।
बहुत धन्यवाद आपका।
एक सांसद के तौर पर आपने शपथ ले ली है, संसद की कार्रवाई में भी आपने भाग लिया, कैसा अब तक का अनुभव रहा आपका संसद की कार्रवाई का?
देखिए, जब कोई इतना नौजवान संसद भवन में चुनकर आता है और देश की सबसे बड़ी पंचायत में जाता है, तो स्वाभाविक है कि एक बहुत सरियल सा एक्सपीरियंस होता है। और जिस सभा में प्रधानमंत्री जी बैठे हों, बहुत एक्सपीरियंस लीडर्स बैठे हों, पूरी कैबिनेट बैठी हो, उस संसद भवन में अपने लोगों का जनप्रतिनिधि करना, अपने लोगों की बात रखना, तो वाकई एक्सपीरियंस बहुत अच्छा था। और हमारी पहले सत्र की कार्रवाई तो कल ख़त्म हुई, तो एक तौर तरीका सीखा है किस तरीके से अपनी बात रखनी है, किस तरीके से पूरे संसद की कार्रवाई में आपको कैसे पेश आना है, तो ये सब धीरे-धीरे सीखने को मिला।
जी। आ, जब पहले दिन आप संसद में गए, जब शपथ ले रहे थे, तो उस दौरान आपके मन में, दिमाग में क्या चल रहा था?
देखिए, जब मैं शपथ लेने गया तो बहुत अच्छा लगा मेरे को, एक बहुत प्राउड फीलिंग आ रही थी। मेरी पूरी फैमिली विजिटर्स गैलरी में थी और मुझे लाखों लाख लोग, मेरे Kaushambi के लोग देख रहे थे संसद टीवी के माध्यम से। तो बहुत गर्व हुआ कि जिन लोगों ने मेरे को आशीर्वाद दिया और एक नौजवान सांसद को भेज करके इतिहास के पन्नों में अपना नाम रच दिया, उनका जनप्रतिनिधि करने में जा रहा हूँ।
जी, आपको पता था कि कहाँ बैठना है या जहाँ रैंडम जाके जहाँ बैठ जा रहे थे?
अभी तो डेजिग्नेटेड नहीं हुई है सीट्स, अभी जहाँ पे भी जगह मिल जाए वहाँ बैठ जाते।
जी। राष्ट्रपति के अभिभाषण पर कई सारे नेताओं ने भाषण दिए, Akhilesh Yadav, Rahul Gandhi और खुद प्रधानमंत्री Modi दो घंटे से ज़्यादा समय तक बोले। आपको किसका भाषण सबसे अच्छा लगा और क्यों?
देखिए, सबके अपने अपने तौर तरीके थे भाषणों के। अगर आप प्रतिपक्ष की, नेता प्रतिपक्ष की बात करें या फिर हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष Akhilesh Yadav जी के, तो जो भाषण में मुद्दे जो गायब थे राष्ट्रपति जी के भाषण में, क्योंकि उससे पहले स्पीकर का भी जो भाषण आया था और राष्ट्रपति जी का भी जो भाषण आया, उसमें बहुत सिमिलैरिटीज़ थी। उन्होंने सरकार के और देश की बहुत ऐसे कार्य गिनाए जो भाषणों में और रैलियों में बहुत गिनाए जाते हैं, लेकिन आंकड़ों में कहीं नहीं आते। तो जब आप नेता प्रतिपक्ष के भाषण सुन रहे होंगे, उन्होंने वो प्रेसिंग इश्यूज पे बात की, उन मुद्दों पे बात की, चाहे बेरोजगारी पे, चाहे पेपर लीक पे, चाहे किसान के मुद्दा हो, चाहे पूरे चुनाव में और पिछले दस साल से भारतीय जनता पार्टी की पूर्ण बहुमत की जो सरकार रही है, किस तरीके से देश में एक ऐसा डर डराने का माहौल बनाया गया, जो एजेंसियाज इंडिपेंडेंट थी उनको सरकार ने टेक ओवर करके सिर्फ और सिर्फ ऑपोजिशन पे लगाया, जिस तरीके से लोगों को बांटा गया धर्म के नाम पर। तो जो चुनाव के परिणाम भी आए, आपने अगर हमारे ऑपोजिशन के भाषण सुने होंगे तो उन्होंने जिस राजनीति को भारतीय जनता पार्टी ने बढ़ावा दिया, धर्म की राजनीति, उसी माध्यम को यूज़ करते हुए उनको टैकल किया, उनको, उनके सामने अपने लोगों की बात रखी, मुद्दों की बात रखी, और जिस तरीके से परिणाम आए, अब की बार जनता ने दिखा दिया कि जाति और धर्म की राजनीति इस देश में नहीं चलेगी, मुद्दों की राजनीति चलेगी।
जी, इस अठारहवीं लोकसभा की बात करें तो आपके साथ ही कई युवा सांसद और भी जीत करके आए हैं। आपकी ही पार्टी की बात करें तो प्रिया सरोज हैं, इकरा हसन हैं और संभवी हैं एलजेपी से। कांग्रेस से जो अगर बात करें तो संजना जाटव हैं। क्या इन लोगों से आपकी बात हुई जब संसद चल रही थी, मुलाकात हुई?
जी बिल्कुल, सबसे बात हुई, सबसे बहुत अच्छी मुलाकात हुई। और अब की बार जो पहला सत्र रहा, सब सब हम सब मिले, हम लोगों ने अपने अपने क्षेत्र के मुद्दे डिस्कस किए और किस तरीके से हम आगे चढ़ के संसद में अपने लोगों की बात रख सकेंगे। हालांकि हम सब बहुत युवा हैं और बहुत एक्सपीरियंस लोगों को एक क्रम से मौका मिलता है बोलने का, लेकिन हम लोग कैसे मिल करके अपनी बात रखें और अपने लोगों का काम किस तरीके से मिनिस्ट्री में जाके पर्सनली मिले या फिर संसद भवन में अपने लोगों की आवाज़ रखें, किस तरीके से बात रख के काम करवा सके, इस पर भी चर्चा हुई।
अच्छा, तो मैंने जितने भी नाम लिए उसमें अगर संजना जाटव को छोड़ दें तो सभी का एक पॉलिटिकल बैकग्राउंड है और राजनीति में बार बार परिवारवाद की बात होती है। आप इसको कैसे देखते हैं?
देखिए, मैं इस चीज़ को एक्सेप्ट करता हूँ।
राजनीति में परिवारवाद है, बिजनेस में परिवारवाद है, किसी भी प्रोफेशन में परिवारवाद है। लेकिन हम जब राजनीति में आते हैं और स्पेशली इलेक्टोरल पॉलिटिक्स की अगर मैं बात करूँ तो हम जनता के बीच में जाते हैं वोट मांगने के लिए और जनता ही हमको चुन करके भेजती है। कई ऐसे लोग भी हैं जो राजनीतिक परिवार से आते हैं लेकिन वो चुनाव हार गए, लेकिन जब कोई जीत कर आता है तो वो मुद्दा सामने आता है कि आप राजनीतिक परिवार से आते हैं, उस बैकग्राउंड का फ़ायदा है। मैं खुल के बोलता हूँ कि मुझे राजनीतिक परिवार से आने का फ़ायदा मिला। जिस तरीके से मेरे पिताजी ने Kaushambi के क्षेत्र में काम किया है, उनको Kaushambi का विकास पुरुष कहा जाता है और उनके कामों को गिनवाते हुए और साथ ही साथ भारतीय जनता पार्टी की जो सरकार चल रही है, जिस तरीके से जो मुद्दे रहे हैं, महंगाई और बेरोज़गारी और साथ में जो निजी मुद्दे रहे हैं, चाहे वो किसानों का हो, चाहे वो पेपर लीक का हो, ओल्ड पेंशन का हो, ये सब मुद्दों के साथ हमने चुनाव लड़ा और जो हमने परफेक्ट तरीके से पहले दिन से आखिरी दिन तक चुनाव लड़ा, उसी का ये आज नतीजा है कि मैं आज संसद भवन में गया हूँ। बहुत लाखों वोटों से मेरी जनता ने मेरे को जिता करके भेजा।
जी, आपने अपने पिता का जिक्र किया और आप दो बार के सांसद विनोद सोनकर को हरा करके आए हैं। 2019 के चुनाव में आपके पिता ने चुनाव लड़ा और वो हार गए थे। ये भी कहा जा रहा है कि आपने बदला ले लिया, क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, इसमें कहने के लिए कुछ नहीं है, बदला ले लिया गया है, बदला बदला है, हो गया खत्म।
जी, आप ये भी कहा गया कि आपकी जीत में जो है कि रघुराज प्रताप सिंह उर्फ राजा भैया हैं, उनकी भी भूमिका रही। आपने जो इलेक्शन के रिजल्ट आए उसके बाद उनसे मुलाकात भी की, इस पे कुछ कहना चाहिए?
देखिए, स्वाभाविक है कि उनकी एक अपनी पार्टी है और उनकी पार्टी ने अपना कोई भी कैंडिडेट नहीं उतारा था। तो अब सीधी लड़ाई Kaushambi की मैं बात करूं तो भारतीय जनता पार्टी और Samajwadi Party की हो गई थी। और ये भी सही बात है कि उनकी पार्टी का एक बहुत बड़ा वोट बैंक है, तो हमारी नैतिक जिम्मेदारी ये बनती थी कि उस वोट बैंक को जाके हम अपना विजन रखें, उनसे वोट मांगें।
हम्म।
तो हमने वो किया। उन लोगों ने बहुत भारी संख्या में हम एक नए चेहरे को सपोर्ट करने का काम किया, एक नए चेहरे को पसंद किया और हमारे विजन को भारतीय जनता पार्टी से ज़्यादा पसंद किया और उनका भी मैं धन्यवाद देता हूँ।
जी, आप Kaushambi से जीते हैं, उसके बाद से पूरे देश में Kaushambi की चर्चा हो रही है। जो Uttar Pradesh के उप मुख्यमंत्री हैं केशव प्रसाद मौर्य, वो भी उसी जिले से आते हैं। Kaushambi के क्या मुद्दे रहे और अब आप जब सांसद बन गए हैं तो आपको क्या लगता है कि वो कौन सी समस्या हैं जिनको सबसे पहले टैकल करने की जरूरत है?
देखिए, हम मुद्दों पे जो चुनाव लड़ा हमने, वो दो ऐसे मुद्दे थे जो देश हित के मुद्दे थे, जो जन जन को प्रभावित करते थे। वो था महंगाई और बेरोजगारी, वो हर जगह पूरे देश में।
फिर अब अगर हम Kaushambi में आए तो Kaushambi में आवारा पशुओं से जो किसान का मुद्दा है, आवारा पशुओं से किसान के खेत जो चरे जा रहे हैं, रात भर अपने खेत ताक रहे हैं लेकिन अपना अनाज बचा नहीं पा रहे, ये एक बहुत बड़ा मुद्दा था।
हम्म,
ओपीएस ओल्ड पेंशन स्कीम का कर्मचारियों में बहुत बड़ा मुद्दा था।
हम्म,
और साथ ही साथ Kaushambi का एक बहुत बड़ा निजी मुद्दा ये था कि 10 साल जिनको सांसद बना करके भेजा था लोगों ने, वही सांसद ने लोगों को ठुकराया, उनका अपमान किया, जिस तरीके से उनके वीडियो लीक हुए, जिस तरीके से उन्होंने लोगों को गाली दी और किसी की सुनवाई नहीं हुई। तो एक मान सम्मान की लड़ाई Kaushambi में चल रही थी, तो यही मुद्दे लेकर हम गए थे।
हम्म। जी जी। तो आपने जो आवारा पशुओं वाला जिक्र किया तो उसको कैसे टैकल किया जा सकता है?
देखिए, आवारा पशुओं वाला मुद्दा बहुत पहले नहीं था,
हम्म,
ये हमारे सरकार के तरफ से एक कहें तो एक ऐसा मुद्दा खड़ा हो गया। हम जब 2022 में हमने चुनाव लड़ा था Samajwadi Party ने, तो फिर हम आए थे और हमने वादा किया था कि अपने किसानों को किस तरीके से वो खेत बचा सकें, उससे हम उस दिशा में काम करेंगे।
हम्म,
और साथ ही साथ 2024 में भी दो साल हो गए, प्रधानमंत्री जी ने भी ये बोला था कि जैसे ही परिणाम आएगा 2022 में, उसी समय से आवारा पशुओं से हमारे किसान बच जाएंगे।
हम्म,
लेकिन दो साल हो गए, अभी तक आवारा पशुओं से कोई किसान का खेत नहीं बच पा रहा है। किसान बहुत परेशान है, जो मुफ्त अनाज उनको मिल रहा है उससे ज़्यादा अनाज उनका छीना चला जा रहा है। तो ये बहुत बड़ा मुद्दा था जिस पे हमने चुनाव लड़ा और ये मुद्दा अभी भी बना हुआ है क्योंकि सरकार अभी भी उनकी।
हम्म।
तो इस पे हमने राष्ट्रीय अध्यक्ष जी से भी बात की है, हमारे पार्टी लोगों के लोगों ने भी बात की है, चाहे वो एमएलए हों विधानसभा में उठाने के लिए, चाहे वो सांसद हों देश की संसद भवन में उठाने के लिए। ये मुद्दा उठेगा क्योंकि ये बहुत बड़ा मुद्दा है। अगर आप ग्रास रूट में जाएंगे तो किसान दिन रात मेहनत करके रात भर भी जगता है सिर्फ अपने खेत बचाने के लिए, तो उनकी ज़िंदगी बहुत ख़राब हो गई है इससे।
अब थोड़ी दलित राजनीति की बात करते हैं। जो करंट सिनेरियो है उसमें आप आज की जो राजनीति है उसमें दलितों की हिस्सेदारी को आप कैसे देखते हैं?
देखिए, हिस्सेदारी बहुत से लोगों की है और दलितों की राजनीति, दलितों की हिस्सेदारी की मैं बात करूं तो उसका सीधा अगर आप बात करें तो उसका मतलब यह होता है कि अपने लोगों की बात हम रख सकें देश की संसद भवन में और अपने लोगों का काम करवा सकें। तो किसान नेता किसानों की बात करते हैं, महिलाओं के लिए ये होप होती है कि वो महिलाओं की बात करें, हम जैसे नौजवानों के लिए ये होप होती है कि हम नौजवानों की बात करें।
और साथ ही साथ मैं खुद एक दलित नेता हूँ, दलित बैकग्राउंड से आता हूँ। तो ये मैं अगर आप मुझसे पर्सनली पूछेंगे तो हमको जो समय मिलता है वो बहुत लिमिटेड मिलता है। बहुत लोगों की बहुत होप है। अगर मैं अपने Kaushambi की बात करूँ तो मैं सत्रह लाख लोगों का जनप्रतिनिधि कर रहा हूँ, जिसमें सब समाज के लोग आते हैं, सब जाति के आते हैं, सब धर्म के आते हैं। लेकिन किस तरीके से जो सप्रेस्ड लोग हैं, जो नीचे तबके के लोग हैं, वो backward class, schedule caste, schedule tribe, ये किस तरीके से आगे बढ़ सकें, इनके लिए हम इंफ्रास्ट्रक्चर कैसे प्रोवाइड कर सकें, इनके लिए हम जॉब कैसे क्रिएट कर सकें, ताकि सोसाइटी में एक बैलेंस आ सके, इस पे हमको वर्क करना पड़ेगा। और इसका सीधा साथ सीधा अगर आप देखेंगे तो फिर संसद भवन में अपने लोगों की आवाज़ और संवाद से ही इसका समाधान निकल सकेगा, तो उस आवाज़ को हम उठाने का काम करेंगे।
जी, आरक्षण को आप कैसे देखते हैं और ये क्यों ज़रूरी है?
देखिए, आरक्षण अभी नहीं, बहुत समय से, उसकी वजह से बहुत हमारे जो नीचे तबके के लोग थे, जिनको कभी कोई अपॉर्चुनिटी मिल नहीं पाती थी, क्योंकि वो फाइनेंशियली भी बहुत बैकवर्ड थे और जो सोसाइटी भी उनको बहुत बैकवर्ड रखा, उसकी वजह से, आरक्षण की वजह से बहुत से ऐसे लोग हैं जो समाज में उठ करके आए। अभी भी आप गांव में जाएंगे तो फिर अभी भी बहुत से ऐसे बड़ा तबका है जो अभी भी नहीं उठ पाए। हमको किसी, मेरा व्यक्तिगत ये मानना है कि हमको किसी आरक्षण को या फिर किसी भी पर्टिकुलर एक चीज़ को नहीं, हमको सब चीज़ को मिलाकर किस तरीके से हम सोसाइटी में बैलेंस क्रिएट कर सकें। अगर भारत की इकोनॉमी अगर आप देखेंगे अभी तो एक के शेप्ड इकोनॉमी है, गरीब गरीब होता चला जा रहा है और अमीर अमीर होता चला जा रहा है, और उसके सारे उदाहरण हमारे सामने हैं। किस तरीके से वो के शेप्ड इकोनॉमी में हम उसको एक स्ट्रेट लाइन रख सके अपने नीचे तबके के लोगों को। ऐसे भी हैं कई मिडिल क्लास लोग जो सोशली बैकवर्ड क्लासेस से नहीं आते हैं, लेकिन वो इकोनॉमिकली बहुत पीछे हो गए भारतीय जनता पार्टी की सरकार में। उनको कैसे हम बैलेंस स्ट्राइक कर सकें, किस तरीके से हम इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड कर सकें, जॉब क्रिएट कर सकें, और अपने लोगों को टेक से जोड़ना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि यही फ्यूचर है। और यही सब काम करके सरकार के, अब हमारी सरकार बनी नहीं तो सरकार के साथ काम करके या फिर सरकार से के नाक में दम करके हमको अपने लोगों को वही इक्वल इक्वालिटी अपने सोसाइटी में दिलानी पड़ेगी।
जी, आरक्षण को लेकर के जो कई तरह की बहसें होती हैं, उसमें एक बहस ये भी है कि जो आईएएस हैं उनकी आने वाली पीढ़ियों को क्यों आरक्षण मिलना चाहिए, या जो विधायक हैं, सांसद हैं, उनकी आने वाली पीढ़ियों को क्यों आरक्षण मिलना चाहिए। आप कुछ थोड़ा अगर डिटेल में बता पाएँ कि क्यों मतलब ज़रूरी हो, ज़रूरी है।
देखिए, वो एक ऐसा मुद्दा है आरक्षण का जिस पे डिस्कशन बहुत बड़े-बड़े नेता ने कर रखा है, चाहे वो प्रधानमंत्री जी हों, चाहे वो लीडर ऑफ ऑपोजिशन हो, हमारे लीडर हों या अन्य पार्टी के सभी लीडर हों।
हम्म।
आरक्षण का मुद्दा एक बहुत सेंसिटिव मुद्दा हमारे समाज के लिए भी है और इस चुनाव में भी आरक्षण का मुद्दा बढ़ चढ़ के आया था, जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने आरक्षण ख़त्म करने की बात की थी।
हम्म, हम्म।
अगर आप जिस सवाल को आप कर रहे हैं, आरक्षण एक ऐसी चीज़ है जिसको अच्छे ढंग से इस्तेमाल किया जाए तो हमारे लोग आगे बढ़ चढ़ के हिस्सेदारी ले सकते हैं। ये सही बात है कि किसको राइट अपॉर्चुनिटी मिल रही है, किसको राइट अपॉर्चुनिटी नहीं मिल रही है। अगर आप उसके डिटेल में जाएंगे तो ऐसे बहुत से योजनाएं होते हैं, ऐसे बहुत सी चीज़ें होती हैं जो सबको इक्वल और राइट अपॉर्चुनिटी नहीं दे पाती। आरक्षण भी एक ऐसी चीज़ है कि आप किसी कास्ट से आते हैं लेकिन आप फाइनेंशियली स्ट्रांग हैं, लेकिन तब भी आपको आरक्षण मिलता है। तो उस अपॉर्चुनिटी को निगलेक्ट करके वो अपॉर्चुनिटी हम उस इंसान को कैसे ट्रांसफ़र कर पाएँ जो सोशली और फाइनेंशियली बैकवर्ड उससे आता है, ताकि वो इक्वालिटी में आ सके, उस पर हमको काम करना चाहिए।
जी। आ, क्या आपको लगता है कि सपा का जो आरक्षण पे स्टैंड है वो बदल रहा है? मैं ये सवाल इसलिए आपसे पूछ रहा हूँ कि एक दौर था जब प्रमोशन में आरक्षण का मसला जब उठा था तो सपा ने विरोध किया था।
देखिए, आपने जिस तरीके से राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के भाषण सुने होंगे और जिस तरीके से हमारे सारे नेताओं के भाषण हैं और जो वो मानते हैं, आरक्षण हमारी पार्टी में आरक्षण को लेकर के जो आपने बोला बिल्कुल सही बोला, पा, पार्टी की राजनीति बदली है। हम सब समाज को लेकर चलना चाहते हैं, इक्वालिटी की बात कर रहे हैं, सोशलिज्म की बात कर रहे हैं और स्पेशली जिस तरीके से दस साल में बहुत बड़ा डिवाइड क्रिएट हो गया है, उस डिवाइड को कैसे, उस गैप को कैसे भर सकें। Uttar Pradesh में, देश में, Uttar Pradesh में हम ऑपोजिशन में हैं काफ़ी अच्छी संख्या में, देश में हम तीसरे नंबर की पार्टी हैं। तो हमारे संवाद से, हमारे बातों से किस तरीके से हम उन सोशली बैकवर्ड लोगों का बात रख सकें, कैसे वो गैप फिल कर सकें, वो डिवाइड फिल कर सकें, इस इसमें हमारे पार्टी का स्टैंड बिल्कुल सीधा है कि हम अपने लोगों को इक्वालिटी कैसे दे सकें।
जी। हालांकि आप विधायक बेटे हैं, लंदन से आपने पढ़ाई की और फिर भी मैं आपसे जानना चाह रहा हूँ कि क्या कभी आपकी कास्ट आइडेंटिटी की वजह से जातिवादी टिप्पणी या कुछ इस तरीके का कभी आपको सामना करना पड़ा अब तक?
देखिए, पर्सनल लेवल पे मुझे नहीं करना पड़ा। मेरी जो एजुकेशन हुई थी वो काफ़ी अच्छे इंस्टीट्यूशंस में हुई है और वहाँ पे कास्ट को लेकर के या फिर Religion को लेकर के कोई ऐसा प्रसरण नहीं देखने को मिला। लेकिन ये सही बात है कि जब आप नीचे जाते हैं और कुछ ऐसे पार्ट्स में जाते हैं इंडिया में, तब ये स्वाभाविक है कि हाँ अभी भी कास्टिज्म को लेकर के धर्म अलग चीज़ होगी, लेकिन कास्टिज्म को लेकर के काफ़ी डिवाइड है। लेकिन पर्सनल लेवल पर मेरे साथ मेरे को कभी ऐसा फील नहीं।
जी। आपने लंदन में पढ़ाई की है, लंदन में रहे कुछ समय तक, आपको क्या लगता है कि लंदन का वो कौन सा अनुभव है जो आप एक सांसद के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं?
देखिए, वहाँ पे बहुत सेल्फ डिपेंडेंसी चलती है और वहाँ पे सब इंडिपेंडेंट रहते हैं, सब अपने काम पे जाते हैं और अपना काम सब खुद करते हैं। लेकिन हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी भी बाहर से पढ़ के आए, उन्होंने वो इंफ्रास्ट्रक्चर देखा, वो ऑस्ट्रेलिया से पढ़ के आए, उन्होंने जो इंफ्रास्ट्रक्चर ऑस्ट्रेलिया में देखा, मैं बाहर से लंदन से पढ़ के आया हूँ, वहाँ का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, चाहे वो हेल्थ केयर को लेकर के हो या पुलिस को लेकर के हो या फिर कई ऐसे इंफ्रास्ट्रक्चर जो गवर्नमेंट जिस पे काम कर सकती है, वो उसका हमने उदाहरण Samajwadi Party के गवर्नमेंट में देखा था, जिस तरीके से राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने पुलिस सर्विस के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत अच्छी तरीके से प्रोवाइड किया, हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत अच्छे से प्रोवाइड किया, कैंसर इंस्टीट्यूट बनाया। तो ऐसे काम है जो आप रूट लेवल पे नहीं होते हैं वो काम, लेकिन इंफ्रास्ट्रक्चर लेवल पे अगर आप देखेंगे तो वो काम बहुत बड़े होते हैं। तो उसका एग्जाम्पल लेकर के उसको कैसे हम इनकलकेट अपने समाज में कर सकते हैं और अपने समाज को कैसे इन इंफ्रास्ट्रक्चर से आगे बढ़ा सकते हैं, ये हमारा प्राथमिकता रहनी चाहिए।
जी। जब आप तेईस साल के थे तब Akhilesh Yadav से जब आपकी मुलाकात हुई थी तो उस दौरान ही आपको कह दिया गया था कि आप तैयारी करिए, तैयार रहिए। कभी चूँकि आपके पिता विधायक रहे तो कभी आपने शुरू में राजनीति में आने के बारे में सोचा या ये था कि नहीं पढ़ाई करके कुछ और करना है?
देखिए, राजनीति में मेरे को ये था कि कभी ना कभी तो आना ही। ऑफ कोर्स इतनी जल्दी नहीं आना था, इतनी जल्दी कोई सोचता भी नहीं।
हम्म।
लेकिन जिस तरीके से संजोग बनता चला गया और चुनाव डिक्लेयर हुए, हम 25 साल की हमारी क्लियरिंग हो गई, सारे पेपर वर्क सही हो गए और हम चुनाव का टिकट हमको मिला, हम चुनाव लड़े, लोगों ने अपनाया, लोगों ने आशीर्वाद दिया और ये बस संजोग बनता चला गया और आज इसी का नतीजा है कि हम संसद भवन में हैं।
आपने अपने पिता के लिए भी प्रचार किया था जब वो चुनाव लड़ रहे थे और आप खुद के लिए जब प्रचार कर रहे थे, कोई ऐसा कोई किस्सा या कहानी है जिसने आपको बहुत प्रभावित किया हो चुनाव प्रचार के दौरान का, किसी से मुलाकात या कुछ ऐसा?
देखिए, ऐसे काफ़ी मुद्दे होते हैं, ऐसे काफ़ी कहानियाँ होती हैं जो चुनाव के दौरान हमको देखने को मिलती हैं। एक मैं ज़रूर बताना चाहूँगा, चाहे वो 2022 का हो या 24 का हो, लोग अपने मन से जब किसी नेता को लगा लेते हैं तो फिर वो नेता को भूलते नहीं हैं और छोड़ते नहीं हैं। खास करके अगर मैं Kaushambi की बात करूँ तो मैं 2022 में भी चुनाव का प्रचार किया, 2024 का मेरा पहला चुनाव था।
आगे चल के जो चुनाव होगा वो मेरे काम को लेकर के चुनाव लड़ा जाएगा।
हम्म।
अभी जो चुनाव था वो मेरे पिताजी के काम को लेकर के और जिस तरीके से मेरे पिताजी ने सबके लिए काम किया, उसको हमने काम को गिनवाया और मैं अपना क्या विजन लेकर आ रहा हूँ Kaushambi के लिए, उसको अपनाया लोगों ने और उस तरीके उस पे आशीर्वाद देके हमको संसद भवन में भेजा। लोग जब अपने आप को एक नेता से अटैच कर लेते हैं, जिस नेता ने उनका मान सम्मान रखा होता है, जिस नेता ने उनके लिए काम किया होता है, उनकी जो फीलिंग होती है उस नेता के टुवर्ड्स, वो फीलिंग ज़रूर देखनी चाहिए। हम पर्चा लेकर जाते थे, बांटते थे, सब लोग अपना वो बनाते हैं कि साइकिल को वोट करिए या फिर किसी भी अपने चुनाव चिन्ह को वोट करिए, तो लोग हमसे पर्चा लेना मना कर देते थे, इनकार कर देते थे। उनका सीधा कहना यह होता था कि पर्चा हम पे बर्बाद मत करिए, हमारा और उनका निजी अटैचमेंट है, ज़िंदगी भर जुड़े हैं और ज़िंदगी भर जुड़े रहेंगे।
हम्म।
ये पर्चा जितनी दूर है जाके किसी और को दीजिए, हमारे पास मत लाइए, हम पे बर्बाद मत करिए। तो ये बहुत बड़ी बात होती है, सब नेताओं को ये अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती कि उनके साथ लोग इस तरीके से जुड़े हैं और सब सबका सौभाग्य ये नहीं होता है। लेकिन कई से ऐसे नेता हैं इस देश में जिनके साथ जनता खड़ी रहती है, चाहे खुशी में चाहे दुख में, हर समय, और वो इमोशनल जो अटैचमेंट होता है जनता के साथ और जनता हमेशा रखती है, वो बहुत बड़ी बात होती
हालाँकि अभी आपको सांसद बने हुए बहुत टाइम नहीं हुआ, फिर भी अगर मैं सांसद होने के एडवांटेज और डिसएडवांटेज की बात करें तो क्या अभी कुछ लगता है आपको कि क्या एडवांटेज है, क्या डिसएडवांटेज है?
है। देखिए, सही बात है कि ज़्यादा टाइम हुआ नहीं है, और अगर डिसएडवांटेज एडवांटेजेस की मैं बात करूँ तो डिसएडवांटेजेस पहले अगर मैं बताऊँ तो ये हो जाता है कि आपको लोग सब कुछ मानने लग जाते हैं, सब कुछ मानने लग जाते हैं कि मतलब हर इंसान का एक कार्यशैली होती है, एक तरीका होता है कि वो क्या कार्य कर सकता है अपने लोगों के लिए। विधायक की कुछ होती है, सांसद की कुछ होती है, सिमिलरली पुलिस ऑफिसर्स की कुछ होती है और अधिकारियों की कुछ होती है। तो लोग समझते हैं कि सांसद सब काम कर सकता है। सांसद के पास अगर कोई छोटी से छोटी समस्या हो या बड़ी से बड़ी समस्या हो, चाहे वो सरकार में हो चाहे वो सरकार में ना हो, वो सब कुछ कर सकता है। तो ये बहुत बड़ा डिसएडवांटेज होता है क्योंकि लोगों को समझाना पड़ता है कि हमारे अंडर क्या आता है, हमारे एमपी लैड स्कीम में कितना बजट होता है, क्या काम कर सकते हैं और उसके ऊपर उठ कर के चार कदम और चल के आपके लिए क्या काम कर सकते हैं।
हम्म।
अगर सरकार में आप नहीं हैं तो बहुत बड़ा डिसएडवांटेज हो जाता है।
एडवांटेज की मैं बात करूँ कि ये सही बात है कि आप देश की सबसे बड़ी पंचायत में बैठे हैं और अपनी बात रखने की स्वतंत्रता है, अपने लोगों की जनप्रतिनिधि करने की, जिस तरीके से आपको वो रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है। लाखों लाख लोगों की बातें रखना, उनकी समस्या रखना और डायरेक्ट मिनिस्ट्री से कांटेक्ट रखना और अपने लोगों का समाधान निकालना, ये एक बहुत बड़ी एडवांटेज है क्योंकि वो कनेक्शन, वो लाखों लाख लोगों और देश की सरकार का कनेक्शन वो सांसद होता है। तो वो एडवांटेज है, लेकिन वो बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है और उसका हमको एक बहुत अच्छे तरीके से यूटिलाइज करना पड़ेगा।
जी, कल जो हाथरस की घटना हुई उसमें सौ एक सौ बीस से ज़्यादा लोग मारे गए हैं और उसमें ज़्यादातर जो आप लोग पीडीए की बात करते हैं उसमें जो मरने वाले ज़्यादातर लोग इसी बैकग्राउंड से आते हैं। आ, ये घटनाएँ मतलब होती ही रहती हैं, तो आप इसको कैसे देखते हैं कि बाबा लोग और उनके भक्त जो हैं इस तरीके की कहाँ मतलब मिसमैनेजमेंट था या क्या था, अभी तक आपको क्या लगा?
देखिए, वो तो एक मिसमैनेजमेंट का ही सीधा साधा एग्जाम्पल है। आ, कल हम संसद भवन में थे जब ये खबर हमको मिली और ये बहुत दुखद खबर थी जिसमें प्रधानमंत्री जी ने अपना भाषण रोक करके, हालांकि तुरंत नहीं रोका, लेकिन एक समय आया जब रोक करके हमने संवेदना दी।
हम्म।
लेकिन अगर इस पर्टिकुलर मैटर की मैं बात करूं तो किस इतने बड़े तादाद में, इतना बड़ा आप देख रहे हैं कि इतने बड़े लोगों का मर जाना, और वो सीधा सीधा स्टैम्पीड से हुआ है, तो कहीं ना कहीं जो प्रशासन था उसकी नाकामी की वजह से हुआ है। उस तरीके से वहाँ पे उस तरीके से माहौल नहीं था या फिर उस तरीके से वो तो हमको आज जाके पता चलेगा या कल जाके पता चलेगा जिस तरीके से बातें उठेंगी कि क्या था क्या नहीं था। लेकिन ऐसा होना नहीं चाहिए। एक आप सत्संग करा रहे हैं या फिर एक बहुत बड़ा इवेंट करा रहे हैं तो उसकी जिम्मेदारी प्रशासन को रखनी चाहिए थी। तो ये जो हुआ बहुत दुर्भाग्य था और जिसकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसको रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी चाहिए और उसको आंसर देना चाहिए इस चीज़ का।
जी, चूँकि आप युवा हैं इसलिए मैं ये सवाल थोड़ा सा और आगे ले जाना चाहता हूँ। एक Akhilesh Yadav की फ़ोटो जो है बाबा के साथ, बाबा के सत्संग में जब वो गए थे तो वायरल हो रहे थे। आ, क्या वो वजह है कि जो सांसद हैं, विधायक हैं या जो जनप्रतिनिधि हैं, नेता हैं, वो बाबाओं को इतना प्रमोट करते हैं या उनके साथ दिखाई देते हैं?
देखिए, लोग जाते हैं, मेरा अगर मानना है आप पूछें तो मंदिर जाते हैं या फिर अपने धार्मिक स्थल पे जाते हैं, वो उनका निजी अटैचमेंट होता है। मैं अगर कहीं पे भी जाऊं तो मैं अपने निजी अटैचमेंट की वजह से जाऊंगा। तो अगर कोई कहीं से कहीं जाता है, किसी से मिलने जाता है, तो ये सवाल उनसे करना चाहिए कि आप किस पर्पज़ के लिए वहाँ पे गए थे।
बहुत से लोग हैं, स्वाभाविक है पिछले दस साल में हमने देखा है जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी की राजनीति रही है कि धार्मिक स्थलों को, धार्मिक जगह जा कर के साधु संतों के साथ एक वोट बैंक पॉलिटिक्स के तहत फ़ोटो खिंचवाना, वीडियोस बनवाना, उसको सोशल मीडिया पे वायरल करना, ये पहले नहीं देखा था, पुनः पहले होता था। तो मेरे हिसाब से रिलीजन को पब्लिसाइज नहीं करना चाहिए और अपने वो भावना होती है अपना और भगवान के बीच में एक बहुत अब निजी मोमेंट होता है जिसमें आप अपनी बात रखते हैं, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। लेकिन दुर्भाग्य यह है कि पिछले दस साल में और अभी भी ये पब्लिसाइज होता है और Religion politics में भारी हो जाता है।
बस लास्ट सवाल है, बाकी फिर ख़त्म करते हैं। अयोध्या की जो जीत है वो पूरे यूपी में या पूरे देश में कह लें, पूरे देश में कह लें कि वो बीजेपी की सारी जीत पर भारी पड़ गई है।
पूरे देश में।
अवधेश प्रसाद जो हैं वहाँ आपके Samajwadi Party के सांसद, उनसे आपकी मुलाकात हुई, क्या बात हुई? और दूसरा ये कि इस जीत को आप कैसे देखते हैं?
देखिए, जो वहाँ से सांसद बने हैं वो बहुत, हम उनसे बहुत बुज़ुर्ग हैं, बहुत एक्सपीरियंस्ड हैं और बहुत विनम्र भाव के हैं। मेरी जो शॉर्ट मुलाकात उनसे हुई बहुत अच्छी हुई और यकीन के साथ मैं कह सकता हूँ कि जब वो अपने जनता के बीच में गए होंगे तो जन उनका स्वभाव ऐसा है कि जनता ने जिस तरीके से उनको इतनी हाई प्रोफाइल सीट में जिताया है, उनके स्वभाव की वजह से, उनके कामों की वजह से और जो निजी कनेक्शन उनका जनता के साथ, उस वजह से ज़रूर जिताया होगा। और अयोध्या की मैं बात करूँ तो ये पूरे देश में एक मैसेज दिया है अयोध्या के लोगों ने और Uttar Pradesh के लोगों ने कि पॉलिटिक्स और राजनीति मुद्दों पे होनी चाहिए, क्योंकि गवर्नमेंट सब धर्म की है, सब जाति की है और वहाँ पे आप पूरे 140 करोड़ लोगों का जनप्रतिनिधि करते हैं, उसमें पूरे देश के लोग आते हैं। तो किस तरीके से हम अपने लोगों को आगे बढ़ा सकें, किस तरीके से हम अपने लोगों को नई टेक्नोलॉजी से जोड़ सकें, किस तरीके से अपने लोगों के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर सकें, किस तरीके से अपने लोगों का समस्याओं का जल्दी से जल्दी समाधान कर सकें, पॉलिटिक्स इसमें होनी चाहिए। तो Religion politics अयोध्या की सीट ने हमेशा के लिए पूरे देश से ख़त्म कर दी। भारतीय जनता पार्टी की जो डिवाइस डिवाइसिव पॉलिटिक्स है और रिलीजन के बेस में बांटने की पॉलिटिक्स है, पूरे चुनाव में हमने जिस तरीके से देखा प्रधानमंत्री जी के भाषण, ये एक अच्छा एग्जाम्पल अपना युवाओं के लिए सेट नहीं करता है। जिस तरीके से उनका भाषणों का स्तर गिरता चला गया जैसे जैसे फेज बढ़ते चले गए, जिस तरीके से उन्होंने दो गुट में चुनाव को डिवाइड करने की बात की, दो वर्गों में लड़ाई और झगड़े की बात की, ये एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल फ्यूचर के लिए, चाहे वो पॉलिटिकल हो या फिर हमारे जैसे यूथ के लिए सेट नहीं करता है। तो अयोध्या की सीट ने खास करके ये Religion पॉलिटिक्स हमेशा के लिए ख़त्म कर दी।
जी, बस आखिरी सवाल और फिर खत्म करते हैं। युवाओं को राजनीति में क्यों आना चाहिए?
देखिए, युवाओं को राजनीति में आना चाहिए या नहीं आना चाहिए और सिर्फ युवाओं को आना चाहिए, ये सवाल नहीं है। आज मैं युवा होके मैं संसद भवन में हूँ, मैं हर वो किसान का भी जनप्रतिनिधि करता हूँ, माताओं का भी जनप्रतिनिधि करता हूँ और सरकारी कर्मचारियों से लेकर के युवाओं का भी जनप्रतिनिधि करता हूँ। स्वाभाविक यह है कि युवा हमसे कनेक्ट ज़्यादा करते हैं, हमसे ज़्यादा होप रखते हैं, जिस तरीके से किसान किसान नेता से करते हैं। युवा अगर आएंगे तो स्वाभाविक है कि युवा युवाओं की बात ज़्यादा करेंगे। युवा एक बहुत बड़ा सेक्शन है इंडिया का, युवा फ्यूचर है और सबसे ज़्यादा अटैक भी युवा पे हो रहा है आज के दिन। जिस तरीके से अनएम्प्लॉयमेंट हाईएस्ट है, जिस तरीके से पेपर लीक सिर्फ एक दो नहीं सत्तर से ज़्यादा पेपर लीक हो गए, ये सीधा सीधा अटैक अपने युवा पे है। युवा पढ़ता है, पूरे साल पढ़ता है, अपना पैसा खर्चा करता है और पेपर लीक हो जाता है मेन डे पे। फिर उसके बाद रुकता नहीं है, धरना करता है तो लाठी खाता है, फिर घर जाता है तो उसके घर चलाने के लिए इन्फ्लेशन उसको मारता है, महंगाई। तो आज जो हो रही है, जिस जहाँ पे देश है, चाहे वो इकोनॉमिकली हो, सोशली हो, युवा पे सबसे बड़ा अटैक हुआ है। तो युवाओं की बात होनी चाहिए, उनके मुद्दों की बात होनी चाहिए और युवा अगर आते हैं तो उनकी होप हमसे ज़्यादा बढ़ जाती है। उनको लगता है कि हमारे लोग चुन करके आए हैं और हमारी बात ज़्यादा करेंगे। तो यह अब हमारे दायित्व बनता है कि उनकी बात हम बढ़ चढ़ के करें।
Pushpendra Saroj जी, Brut से बातचीत करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
बहुत धन्यवाद आपको।